जिन्दगी में हमेशा एक बात याद रखना कि जो चीज गमा सकते हो उसे मांगना बंद करो याद रखना सच बोलने की आदत हमें किसी भी परिस्थिती का सामना करने का साहस देती है लोग कितना भी इत्रिच रख ले कपड़ों पर लेकिन आत्मा तो अच्छे कर्मों से ही महकेगी आदत और संसकार हमें बताते हैं कि हम दो कोडी के हैं या सो कोडी के कर्म बिना पूछे और बिना बताय ही दस्तक देता है क्योंकि वो चेहरा और पता दोनों ही याद रखता है घर बदल जाए या चेहरे बदल जाए कोई गम नहीं लेकिन सब से ज़्यादा दुख तब होता है जब कोई अपना बदल जाए हैसियत का कभी अभिमान मत करना क्योंकि उडान जमीन से सुरू होकर जमीन पर ही खत्म होती है याद रखना किसी दूसरों को कष्ट देकर हासिल किये गए सुक की उम्र बहुत छोटी होती है लाइफ जितनी हार्ड होगी आप उतने ही स्ट्रोंग बनोगे आप जितने स्ट्रोंग बनोगे लाइफ उतनी ही इजी होगी बहुत मेहनत लगती है दोस्त कुछ मुकाम हासिल करने में लोग दो पल में ही उसे किस्मत का नाम दे देते हैं हर एक की सुनो और हर एक से सीखो, क्योंकि हर कोई सब कुछ नहीं जानता, लेकिन हर एक कुछ न कुछ जरूर जानता है, दौलत बेशक अमीरों के आंगन में खेलना पसंद करती हो, लेकिन खुशी कभी भी दौलत के बंधन में नहीं होती है, किसी भी relationship में इतना मत जुखना कि तूटने के बाद उठते वक्त तुम्हें सहारा लेना परे आग हमेशा अपने ही लगाते हैं जिंदगी को भी और लास को भी जिंदगी कभी नहीं रुलाती है रुलाते तो वो लोग है जिने हम अपना समझ लेते हैं जिंदगी सब के लिए वही है बस फर्क इतना है कि कोई दिल से जी रहा है और कोई दिल रखने के लिए जी रहा है एक्छा पूरी नहीं होती है तो क्रोध बढ़ता है और एक्छा पूरी होती है तो लोग बढ़ता है इसलिए जीवन की हर इस्थिती में धैड़े बनाए रखना ही स्रिष्ठता है सत्य की भूख सब को है लेकिन सत्य जब परोसा जाता है तो बहुत कम लोगों को ही इसका स्वाद अच्छा लगता है समय एक नदी की तरह है हम एक ही पानी को दुबारा नहीं चूश सकते क्योंकि जो धारा बह चुकी है वह फिर कभी नहीं आएगी सारे दुख दूर होने के बाद मन प्रसन्न होगा यह आपका ब्रह्म है हगीकत तो यह है कि मन प्रसन्न रखो सारे दुख दूर हो जाएंगे ये कासवास का अहम नव पालो जो काम खुशी दे वो आज ही कर डालो अपने सफर का रास्ता वह बदलते हैं जिनको खुद पर सक होता है वरना कामयावी के पसीने पर सिर्क मेहनत का हक होता है हर पेर फल दे ये जरूरी नहीं किसी की छाया भी बड़ा सुकून देती है खुबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में जो तरास्ता है उसे खुशी नजर आती है और जो तलास्ता है उसे खामी नजर आती है जो जुखते हैं जिन्दगी में वो बुजदिल नहीं होते या हुनर होता है उनका हर रिष्टा निभाने का लोगों को परवा नहीं कि आप खुश है या उदास उन्हें परवा है कि आप उन्हें कितना खुश रख सकते हैं याद रखना, जिंदगी में खत्म होने जैसा कुछ नहीं होता, हमेशा एक नई राह आपका इंतजार कर रही होती है, यादे खुसबू की तरह होती है, कितनी भी खिरकी दर्वाजे बंद कर लो, हवा के जोके की तरह अंदर आही जाती है, अपना वजूद ऐसा बनाओ, कि कोई आपको छोड़ तो सके, पर भुला ना सके, जरूरी नहीं कि हर समय लवो पर खुदा का नाम आए, वो लम्हा भी इबादत का होता है, जब इनसान किसी के काम आए, जिन्दगी हमें सिखाती है, कि अगर सांती चाहते हो, तो दूसरों की सिकायत करने से बेतर है, खुद को बदल लो, क्योंकि पूरी दुनिया में कारपेट बिछाने से, खुद के पैर में चपल पहन लेना कहीं अधिक सरल है, अनुमान गलत हो सकता है, पर अनुभाव कभी गलत नहीं होता, क्योंकि अनुमान हमारे मन की कलपना है, और अनुभाव हमारे जीवन की सीख है, जिस दिन हम ये समझ जाएंगे कि सामने वाला गलत नहीं है सिर्फ उसकी सोच हम से अलग है उस दिन जीवन से दुख समाप्त हो जाएंगे सच्चे लोग दिल में उतनी जगा नहीं बना पाते हैं जितनी जगा मतलबी और चापलूस बना लेते हैं अभिमान नहीं होना चाहिए कि मुझे किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी और यह वहम भी नहीं होना चाहिए कि सब को मेरी जरूरत पड़ेगी अपने सोभाव को चिर्चिरा मत कीजिए अगर कोई बात छोटी करे तो आप दिल बढ़ा कीजिए याद रखना जब तक सत्य घर से बाहर निकलता है तब तक जूट आधी दुनिया घूम लेता है कुछ पास आएंगे कुछ दूर जाएंगे बहुत कम लोग ही है जो निश्वार्थ रिष्टे निभाएंगे कभी कभी मन को मना लेना ही बेतर होता है हर जिद हमें खुशी नहीं देती सच्चे लोगों पर भी उतना ही विश्वास रखिए जितना दवाईयों पर रखते हैं बेसक कड़वे होंगे लेकिन आपके लिए फायदे मन ही होंगे